नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post Live और मैं हूं आपके साथ शिप्रा। अपने बयानों और अपने चिर परिचित अंदाज की वजह से लगातार खबरों में रहने वाले बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और लालू यादव के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव इस बार अपनी पत्नी ऐश्वर्या राय से तलाक के फैसले को लेकर लगातार कई दिनों से सुर्खियों में है। इस फैसले के बाद उन्हें मनाने की तमाम कोशिशें बेकार साबित हो चुकी हैं। यहां तक कि पिता लालू प्रसाद यादव उन्हें रिम्स बुलाकर भी समझा चुके हैं, लेकिन तेजप्रताप यादव ने लालू यादव से मुलाकात के बाद भी साफ कर दिया कि उनका फैसला बदलने वाला नहीं है। यही नहीं, तेजप्रताप ने यह भी कहा कि वो घुट घुट कर जी रहे थे और इस घुटन को अपने फैसले की वजह बताया। तेजप्रताप ने यह भी आरोप लगाया कि उनका परिवार भी उनका साथ नहीं दे रहा है। तलाक के फैसले के बाद तेजप्रताप यादव लगातार अपने परिवार से भी नाराज चल रहे हैं। वो घर बार छोड़कर वृंदावन में भगवान कृष्ण की शरण में हैं। राजनीति से पूरी तरह से दूर तेजप्रताप धर्म कर्म में व्यस्त हैं। हालांकि ये कयास लगता रहा कि मां राबड़ी देवी उन्हें मना लेंगी और संभवतः सब कुछ ठीक हो जाएगा। एक दिन पहले ये खबर भी आ गई थी कि तेजप्रताप यादव को राबड़ी देवी ने मना लिया है। वो कार्तिक पूर्णिमा के बाद घर लौटेंगे और तलाक की अर्जी वापस लेंगे, लेकिन उन कयासों को खुद तेजप्रताप यादव ने धाराशाही कर दिया। तेजप्रताप यादव ने फिर ट्विटर बम फोड़ दिया है। तेजप्रताप के ताजा ट्वीट के बाद ये कयास खारिज हो गए कि उनका फैसला बदलेगा। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि टूटे से फिर ना जुटे, जुटे जब गांठ पड़ी जाए। संकेत साफ है कि रिश्ता ना जुटने की हद तक तल्ख है। हालांकि ये अटकलें लगातार लगती रही कि मां राबड़ी उन्हें मनाने में कामयाब हो जाएंगी और परिवार का यह संकट दूर हो जाएगा, लेकिन तेजप्रताप यादव के इस ट्वीट ने यह साफ कर दिया कि फिलहाल तेजप्रताप यादव अपना फैसला नहीं बदलेंगे। गौरतलब है कि अभी कुछ महीने पहले ही लालू राबड़ी के बड़े बेटे तेजप्रताप यादव की शादी पूर्व मंत्री चंद्रिका राय की बेटी ऐश्वर्या के साथ हुई थी। शादी के कुछ महीनों के बाद ही पति पत्नी के रिश्ते इतने तल्ख हो गए कि नौबत तलाक तक जा पहुंची। तेजप्रताप यादव ने कोर्ट में तलाक की अर्जी दाखिल की और पत्नी ऐश्वर्या पर कई गंभीर आरोप भी लगाए। मीडिया के सामने भी तेजप्रताप ने इस रिश्ते को लेकर खुलकर बात की और अपनी पत्नी पर कई आरोप लगा चुके हैं। ज्यादा जानकारी के लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।